तो हेलो एंड वेलकम यूओ अल आम रूईद फ्रोम महाजन ट्रीडर सो गाइस आज हम ऐसे स्टॉक के बारे में बात करने वाले जिसमें एक बीग बूल ने जो बीग बूल जिसे हम बोलता है मार्केट के बीग बूल राके जुन-जुन वाला ने लगभग कई सारे जो शेर से एक्विटी शेर्स किसके एडल्विस फैनेंस सर्विस के शेर्स उठाए गए है जैसे हमें न्यूस पता चली हम वैसे इस पर वीडियो बनाया तो गाइस अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करते हो और वीडियो को लाइक कर देना तो आई साम देख सकते हो अगर हैं यहाँ पर पड़ू एज इन्वेस्टर राकेश जुनजुल्वाला रेज श्टेक इन धिस कंपनी कंपनी स्टॉक इट्स अपर सर्कीट अप 10% एज़सेलिब्रिटी इन्वेस्टर राकेश जुनजुल्वाला रेज टेक डल्वीस फैनेंस इस अपर सर्कीट 10% आप देख सकते हो इसने शुकरवार के दिन एक हाई लगा था और इसने अच्छा खासा इसमें हायर हाई लगने वाले हैं क्योंकि राकेश जुनजुन वाला ने राकेश जुनजुन आला को तो आप जानते ही होंगे उन्होंने इसमें अपने एक्वि वीडियो को पूरा देखने का इस और चैनल को सब्सक्राइब कर देना हैं तो as a celebrity investor राकेश जुनुनआला रेस्टेक in एडलवेस finance service the share of financial company hits an upper circuit of 10% of 86.15 rupees on the BSE in Friday season according to the latest shareholding pattern राकेश जुनुनआला who he termed as big bull increased his stack in the company by purchasing more 4 million equity shares in the first quarter of this pixel 2022 तो आप देख सकते हो 4 million equity shares राकेश जुनुनआला ने इसमें buy किये है और इसमें अपने equity shares में इन्होंने race किया है अपने इसमें तो इसमें काफी कुछ हम बात करने वाले इडलविस के बारे में तो आप देख सकते हो 93.80 का इसका price चल रहा है जो करन की में बात कर रहा हो अभी के market की तो इसमें अभी ये तो ये नीचे जाता हुआ दिख रहा है बीच बीच में काफी 99 तक भी गया था फिर नीचे आया और नीचे के और ये trade कर रहा है अगर बात करूँ में एक मेने के time frame की तो वही 17 रुपे लगबक 17 रुपे 75 पे से ये share trade कर रहा है उसके बात अगर मैं बात करूँ 5 दिन के time frame की तो एक रुपे 20 पे से stock बढ़ता हु हमें आपर दिखाई दे रहा है तो वही बात करेंगर हम 6 मेने के time frame की तो stock trade कर रहा था 62 रुपे के price पर पर अच्छा खासा उपर गया 88 कक फिर लगबक नीचे की और आता गया 57 रुपे तक है आ गया फिर उसके बाद जो इसमें हमें 30 देखने को विलिए तो आप देख सकत एक साल के time frame की तो आप देख सकते हो एक जो एक टॉप यहाँ पर दिख रहा है 85 का और सेकेंड टॉप बता रहा हूँ 81 का और थर्ड टॉप जो वोता रहा हूँ मैं ओ भी है लगबक 88 का यह जो 3 टॉप्स है इन टॉप्स को इसने यहाँ पर ब्रेक किया यहाँ पर 80 के प्राइस पर इसे खरीदा बट उसके बाद जो हुआ आप देख सकते हो काफी हाय राइस इसने लगा है तो आप देख सकते हो 80 के प्राइस पर ट्रेड करा था फिर नीचा आया 50 के प्राइस पर फिर उपर गया फिर नीचा आया फिर नीचा आया मतलब इसे नीचे के ल ही इसका जो इसने अभी अभी लगाया है और वही बात करो में इसके बावन विक के लोगा तो आप देख सकते हो 49.95 पेशे इसने लो लगाया है और काफी अब देख सकते हो इडल्विस फाइनन्से विस लीमिटेडर तो काफी companies इसके अंडर में काम कर दिये वही बात करेंगे इसके चार्ट की तो इसके चार्ट में हमें क्या कुछ होता हुआ यहापर दीख सकता है तो देख सकते हो गाइस ईजी सा पैटन है आपको एजी तरीके से हापर समझाने वाला हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया सपोर्ट लेने के बाद क्या हुआ सपोर्ट लेने के बाद ऊपर की ओर गया लगभग एक गया 99 के लेवल तक 100 के लेवल तक गया था फिर फिर यह नीच आया फिर उपर गया फिर नीच आया फिर उपर गया जहाँ पर इसने next बार support लिया था लगबग 73 के level पर इसने support लिया था फिर उपर से नीचे की और आया और इसने लिया लगबग 85 के level पर इसने फिर से support लिया फिर उपर गया फिर यही पर इसे rejection मिला तो इसका rejection जो rejection point है हो main point है क्योंकि यहाँ पर इसे rejection मिला और यहाँ भी इसे rejection मिला यहाँ से नीच आया और यहाँ से भी नीच आ रहा है तो एक कहाँ पर support लेने वाला है 91 या 90 के level पर support ले सकता है गाई क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पर जैसे यह stock बढ़ता हुआ मैं दीख रहा था वेसे इसने यहाँ पर support लिया था 85 के level पर और यहाँ भी यह बढ़ रहा है 99 से तो यहाँ पर भी यह support लेंगा 92 के level पर तो काफी amazing इसमें होने वाला है और अगर इसका पिछला अगर मैं थोड़ा इसे one week chat frame पर ले जाओ तो आपको इसमें clearly यहाँ पर सीधे से पेटर यहाँ पर आपको समझने वाले समझ में आ जाएंगे क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर से अगर मैं बात करूँ इसके पिछले records की तो आपको इसी तरीके से समझ में आएगा क्योंकि यहाँ से stock जब गिरा था तो सीधा इस level पर यह बढ़ा था जो अब यह नीचे की और support जो level में बनाया है उस level पर यह trade कर रहा था बट बट क्या हुआ उसके बाद यहाँ से जो इसे breakout मिला कौन से level पर 102 के level से तो यह सीधा गया था 341 के level तक फिर से यह नीचे आया गाइस फिर से यह नीचे आया रहा है बट जो अभी यह breakout हमें मिलने वाला है breakout जैसे यहाँ पर हमें breakout मिलने वाला है अगर मैं इसे इस level को अगर हटा देता हूँ यहाँ से तो यहाँ पर हमें breakout मिलने वाला है breakout क्यों कि यह उपर गया रिटेस किया नीचे है उपर गया रिटेस किया नीचे है फिर rejection मिला और यहाँ पर जैसे हमें breakout मिलता है तो आप सोच सकते हो कि इसमें कितने high rise यहाँ पर बनने वाले है और आप कितना return इसमें कमा सकते हो तो guys अगर आप इसमें long term के लिए अपना पेशा डालने चाहते हो तो काफी best रहेंगा क्योंकि 4 million stock equity shares राके जुन जुन वाला ने भी खरीदे होगे तो उन्होंने कई कुछ तो सोच के खरीदा होंगा तो यही वो patterns है और यही patterns के basis पे आप इसमें अपना पेशा लगा सकते हो long term के लिए इस वीडियो अगर पसंद आए हो तो फ्लीज वीडियो को like कर देना चैनल को subscribe कर देना thank you